आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, किसी तत्व में दो सेल हैं, दोनों ही इलेक्ट्रॉन से पूर्णतः भरे हुए हैं, वह तत्व है। दोस्तों में बताना है कि किसी तत्व के दो शेल हैं, दोनों ही इलेक्ट्रॉन से पूर्णतः भरे हुए हैं, वह तत्व कौन सा होगा? पहला विकल्प है नियॉन, दूसरा है आर्गन, तीसरा है क्लोरीन और चौथा है सोडियम। ठीक है, सबसे पहले हम इन चारों का परमाणु क्रमांक देते हैं, देखते हैं। नियॉन का दस होता है, आर्गन का अठारह होता है, क्लोरीन का सत्रह और सोडियम का ग्यारह। ठीक है, ये क्या है इसका परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक। ठीक है, अब हम देखेंगे दोस्तों, जब किसी शेल की बात करते हैं तो शेल क्या होता है, के एल एम एन इस प्रकार। ठीक है, तो नियॉन के लिए क्या होता है दोस्तों, दस के लिए यदि हम देखें तो के शेल और एल शेल, इसमें कितना होगा, के में दो और एल में आठ। ठीक है, एल में आठ इलेक्ट्रॉन। उसी प्रकार यदि अठारह के लिए देखते हैं तो इसमें तीन शेल होंगे दोस्तों, के एल और एम। ये कैसे होगा, दो आठ और आठ। ठीक है, अब आगे देखते हैं हम सत्रह के लिए। सत्रह के लिए देखेंगे दोस्तों तो के एल और एम, तो इसमें भी तीन शेल चाहिए दोस्तों हमें। ठीक है, दो आठ और सात। ठीक है, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसी प्रकार करेंगे दोस्तों। एन ए सोडियम के लिए के शेल, एल शेल और एम शेल तीन चाहिए होगा। ठीक है, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक ग्यारह है। परमाणु क्रमांक क्या है दोस्तों, ग्यारह। ठीक है, तो ग्यारह के लिए हम क्या करेंगे, परमाणु क्रमांक ग्यारह के लिए यानी कि यहाँ पे हो जाएगा दो आठ और एक। तो ये हमें पूछा गया कि तीन शेल, पूछा गया दो शेल। ठीक है, तो इन तीनों में तो तीन शेल है, नियॉन में सिर्फ दो शेल है जो कि पूर्णतः इलेक्ट्रॉन से भरे हुए हैं। ठीक है, पूर्णतः इलेक्ट्रॉन से भरा हुआ है दो और आठ। ठीक है, के शेल और एल शेल, परमाणु क्रमांक दस, यानी कि कौन सा विकल्प सही होगा, पहला विकल्प नियॉन। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।